सबसे पहले Ashutosh, क्योंकि हर पार्टी का स्टैंड इस पर बड़ा क्लियर है, सब कहते हैं मराठाओं को आरक्षण मिलना चाहिए, सब कहते हैं मिलना चाहिए, लेकिन जब उनकी सरकार थी, अभी पूछूंगा उन्होंने अपनी अपनी सरकारों के दौरान क्या किया। Ashutosh, ये मामला इतना पेचीदा क्यों हो गया है महाराष्ट्र में अचानक चुनावों से ठीक पहले? आपके हिसाब से क्या चुनावी मौसम है इसीलिए इसको जानबूझकर पेचीदा बनाया जा रहा है?
नहीं, पेचीदा नहीं बनाया जा रहा, बल्कि मुझे लगता है कि जो मराठा समुदाय है बहुत लंबे समय से वो आरक्षण की मांग कर रहा है और उनको लगता है कि उनके साथ न्याय नहीं हो पाया है, इसलिए वो आरक्षण में बैठे हैं और इसलिए वो आमरण अनशन में बैठे हुए हैं। और इसके पहले भी आपको याद होगा कि करीब कुछ महीने पहले आमरण अनशन में बैठे थे, तब शिंदे उनके पास गए थे, उनसे मुलाकात की थी, कुछ वायदे किए थे। लेकिन ये जहां तक आंदोलन की बात है, जहां तक इस मांग की बात है, बहुत पुरानी मांग है। आपको याद होगा बहुत लंबे कुछ साल पहले एक लंबी यात्रा निकली थी, बहुत बड़े पैमाने पर निकली थी, और उसके बाद भी महाराष्ट्र के नेताओं को लगता है कि एक ऐसा मुद्दा है जिसको आसानी से हैंडल कर सकते हैं। लेकिन इसमें जो जो प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम इस बात को लेकर यह है कि अगर मान लीजिए कि सरकार ये मान लेती, जैसे कि डिमांड की जा रही है कि मराठाओं को जो है वो कुनबी जाति के तहत सर्टिफिकेट दिया जाए, अगर उनको कुनबी जाति के तहत अगर सर्टिफिकेट मिलता है तो ओबीसी के तहत उनको आरक्षण मिल जाएगा। लेकिन आपको याद होगा कि पिछली बार जब अनशन में बैठे थे, जब इस तरीके की बात हुई तो सरकार ने इस तरह इशारा भी किया था कि वो कुछ जिलों में मराठों को कुनबी का सर्टिफिकेट दे देंगे। तो उसके बाद जो जरांगे पाटिल है, इन्होंने साफ तौर पे कहा था कुछ जिलों की बात नहीं है, बल्कि आपको पूरे महारा, महाराष्ट्र के अंदर और सब मराठाओं को यह देना पड़ेगा। जैसे ही इस तरीके की बात सामने आई, उसी वक्त जो ओबीसी समुदाय के लोग थे वो भी नागपुर और विदर्भ के इलाके में धरने पर बैठ गए। उनका उनका ये कहना था कि हम मराठा समुदाय को आरक्षण देने के खिलाफ नहीं है, लेकिन आप मेरे हिस्से में से आरक्षण मत दीजिए, अगर आपको देना है तो आप अलग से आरक्षण दीजिए। तो अब सरकार अगर ओबीसी कोटे के तहत कुनबी को सर्टिफिकेट देती है तो उनको ये लगता है कि उनका हिस्सा मारा जा रहा, और अगर नहीं देती है तो समस्या खड़ी हो जाती है। और अगर वो देने की कोशिश करती है, मान लीजिए अलग से देने की कोशिश करती है, तो फिफ्टी परसेंट का जो एक सीमा है वो सामने आती है। तो मुझे लगता है कि
नहीं Ashutosh, लेकिन देखिए घूम फिरकर सवाल तो वहीं आ गया ना, जातीय आधार पर आरक्षण होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, जातीय कौन से समुदाय का क्या हाल है, क्या वो संपन्न है, क्या वो गरीब है, ये हमें पता नहीं है। तो फिर किस आधार, क्योंकि देखिए अगर मराठा आरक्षण है, उधर राजस्थान में गुर्जर है, हरियाणा में जाट है, गुजरात में पटेल है, ये तो पेंडोरास बॉक्स है। अगर इसको खोला तो हर राज्य में ये डिमांड शुरू हो जाएगी, मांग शुरू हो जाएगी।
मानक, इसलिए मैं मेरा स्पष्ट तौर पर मानना यह है कि ये जो अदर देन ओबीसी और एससी कम्युनिटी के लोग जो आरक्षण की मांग करते हैं, आरक्षण के प्रश्न को ही नए सिरे से देखने की जरूरत है। सिर्फ अभी आपको याद होगा अच्छी तरीके से कि, कि गुजरात के अंदर पटेल समुदाय ने बहुत जबरदस्त आंदोलन किया था और हार्दिक पटेल जैसे एक नए नेता उभर कर सामने आए थे और उस वक्त वहां पे काफी हिंसा भी हुई थी। और पिछले बार जब गुजरात का चुनाव हुआ था, विधानसभा का चुनाव हुआ था, तब उसने काफी डिसाइसिव रोल भी प्ले किया था। इसी तरीके से हरियाणा और राजस्थान के अंदर जो जाट आरक्षण को लेके लेके एक जबरदस्त आंदोलन चला था जब नरेंद्र मोदी की सरकार नई नहीं आई थी, गुर्जर आंदोलन भी चल चुका है। कापू समुदाय जो है यही चीज आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में भी इस बात की मांग कर रहा है कि भाई हमको भी आरक्षण मिलना चाहिए। तो ये जो नई नई जातियां हैं जिनको अभी तक ये माना जा रहा था कि ओबीसी समुदाय में जिनको नहीं आ, किया गया है, वो ये डिमांड कर रही है कि दरअसल उनको आरक्षण मिलना चाहिए। इन सबके बीच में जो असली मुद्दा है वो ये कि नौकरियां नहीं है। क्योंकि नौकरियां नहीं है, बेरोजगारी लगातार बढ़ती जा रही है, तो जो यूथ है वो क्या करेगा? उसको अगर नौकरी नहीं मिलेगी और सरकार की तरफ से भी नौकरी मिलने का कोई आश्वासन नहीं होगा तो फिर वो आंदोलन के रास्ते पर जाएगा, वो आरक्षण की मांग करेगा। उसको ये लगता है कि चूंकि हमको उनको आरक्षण नहीं मिला हुआ है इसलिए उनको उनको नौकरियां नहीं मिल रही। असल प्रश्न तो बेरोजगारी का है कि आप अगर मान लो आरक्षण मिल भी जाएगा तो कितने प्रतिशत कितने लोगों को, को नौकरी मिलेगी। इस प्रश्न पर
अब यही सारी सारी डिबेट यही तो है। गुजरात में जब पटेल आंदोलन हुआ Ashutosh, तब भी तो यही यही विश्लेषण होने लगा ना, क्या वाकई पटेल पिछड़ा समुदाय है, पटेल वाकई गरीब समुदाय है, क्या उसको आरक्षण मिलना चाहिए? उसी तरह मराठाओं के बारे में मैं अपनी स्क्रीन पर जरा पक्ष और विपक्ष भी दिखाता हूं कि मराठा आरक्षण पर उसे समर्थन करने वाले क्या कहते हैं और उसका विरोध करने वाले क्या कहते हैं। हालांकि जैसा मैंने कहा चुनावी सीजन है, कोई भी इसका राजनीतिक दल विरोध नहीं कर रहा, सब कह रहे हैं नहीं नहीं मराठाओं को आरक्षण मिलना चाहिए, बिल्कुल मिलना चाहिए। लेकिन अभी विद्या ताई भी आ गई हैं, अभी तीन दिन पहले उनसे भी इसी बात पर बहस हो रही थी। जरा पक्ष और विपक्ष देखिए। जो लोग मराठा आरक्षण का समर्थन करते हैं, जिसमें सारी पार्टियां हैं, वो कहती हैं वाकई मराठा सामाजिक रूप से पिछड़ा हुआ समुदाय है। वो आगे ये भी कहते हैं शैक्षणिक रूप से भी पिछड़ा समुदाय है, सरकारी नौकरियों में भी प्रतिनिधित्व नहीं है, फिर व्यापार वाणिज्य उद्योग में भी प्रतिनिधित्व मराठा समाज का बहुत कम है। जबकि विपक्ष के लोग ये कहते हैं शासक वर्ग से आने वाला प्रभावशाली समुदाय है मराठा समुदाय। वो कहते हैं आर्थिक रूप से बेहद संपन्न समुदाय है मराठा समुदाय। अब तक जो 20 मुख्यमंत्री रहे हैं महाराष्ट्र के, उनमें से 12 मराठा रहे हैं। यह फैक्ट है, इसे कोई डिनाई नहीं कर सकता। अगर मराठा आरक्षण मांगेंगे तो फिर तो अन्य समुदाय भी मांगने लगेंगे। Ashutosh, क्या जातीय आधार पर आरक्षण होना चाहिए या फिर उससे पहले यह पता लगाने की जरूरत है कि कौन से समुदाय में गरीबी ज्यादा है, पिछड़ापन ज्यादा है? आरक्षण का मकसद ही यह था ना कि जो पिछड़े लोग हैं उनको आरक्षण मिलना चाहिए।
आ, नहीं मानक इसमें एक चीज जो ध्यान देनी ध्यान देनी चाहिए कि जब आरक्षण की बात हुई थी तो आरक्षण की बात संविधान में उसको लाने की जब बात की गई तो उसके पीछे ये नहीं था कि आप आर्थिक तौर पर पिछड़े हैं या कोई ये गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम है, ये बिल्कुल ऐसा नहीं था। आरक्षण को भारत के संविधान में लाने के लिए उसके पीछे का जो मूलभूत कारण था वो ये कि किस तरीके से सामाजिक बराबरी नहीं, सामाजिक बराबरी नहीं।
सामाजिक, हाँ, सामाजिक रूप से भी।
इसका मतलब यह है कि समाज का एक तबका ऐसा है जिसको बराबरी का हक नहीं मिला हुआ है और उसको दूसरे समुदाय के के, के बरक्स उसको वो इज्जत नहीं मिलती जो मिलनी चाहिए। यह कारण था जिसकी वजह से यह कहा गया कि इस समुदाय को अलग से जो है वो मदद की जरूरत है और इसलिए आ, आ, सबसे पहले जो जो एस सी एस टी समुदाय है उनको आरक्षण दिया गया। बाद में ओबीसी ओबीसी तबके तबके ने भी कहा कि मैं हम लोग भी सामाजिक तौर पर पिछड़े हुए हैं और हमारे भी हमारे हमारे साथ भी समानता का अधिकार नहीं है।
हाँ।
तो भारत के संविधान ने इक्वालिटी, लिबर्टी ये दो कॉन्सेप्ट तो दे दिया, लेकिन जो बाबा साहब अंबेडकर कहते थे बंधुत्व, बंधुत्व का मतलब यह है कि हर व्यक्ति को इंसान समझा जाए और उसको उसकी जाति के आधार पे या उसके जन्म के आधार पे उसके साथ अन्याय ना हो। तो ये जो सामाजिक न्याय की जो लड़ाई है वो सामाजिक न्याय की लड़ाई कोई गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम नहीं है।
हाँ। नहीं नहीं, तो वही तो मैं कह रहा हूं, जिस जिस राज्य में 20 में से 12 मुख्यमंत्री मराठा समुदाय से रहे हों, क्या उस समुदाय को पिछड़ा समुदाय माना जाएगा?
ये, ये अपने आप में एक प्रश्न है। लेकिन मैंने कहा कि अब जो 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 नई जातियां जो आरक्षण की मांग कर रही हैं वो नई जातियां अपने अपने राज्यों के अंदर बहुत प्रभावी जातियां हैं। पटेल समुदाय गुजरात के अंदर बहुत पावरफुल जाति है, गुर्जर समुदाय जा, और जाटा जाट समुदाय ये जिस भी इलाके में है वहां पॉलिटिकली बहुत पावरफुल लोग हैं और ये एक तरीके से इनके पास बाकी दूसरी जो ओबीसी जातियां हैं उनकी तुलना में आर्थिक तौर पर भी ये बेहतर हैं और बहुत कुछ पॉलिटिकल कमांड करती।
हाँ,
लेकिन दिक्कत क्या है कि चूंकि अनएम्प्लॉयमेंट अब इनके इन समुदाय के नीचे भी आ रहा है तो वहां एक बेचैनी है युवाओं के अंदर और उनको यह लगता है कि चूंकि उनको आरक्षण नहीं मिल रहा है इसलिए उनको नौकरी नहीं मिलती।
ओके, ठीक है, ओके ओके।